स्वागत है आपका आज के एपिसोड में। चलिए शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न के साथ। औद्योगिक दुर्घटनाओं के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यूनियन कार्बाइड प्लांट से जहरीली मिथाइल आइसोसाइनाइड गैस के रिसाव के कारण उन्नीस सौ चौरासी में भोपाल गैस त्रासदी हुई थी। दो 2020 में विशाखापत्तनम में एलजी पॉलीमर प्लांट में हुई दुखद घटना में आसपास के रिहायशी इलाकों में जहरीली स्टायरीन गैस का रिसाव हुआ था। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों। अगला प्रश्न है, प्रवाह पोर्टल किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? ए वित्त मंत्रालय, बी भारतीय रिजर्व बैंक, सी भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड या डी वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी, भारतीय रिजर्व बैंक। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन नासा के प्री फायर मिशन के उद्देश्य का सर्वोत्तम वर्णन करता है? ए, पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र पर सौर ज्वालाओं के प्रभावों का अध्ययन करना। बी, पृथ्वी के ध्रुवों पर उष्मा उत्सर्जन का अध्ययन करना। सी, उपग्रह डेटा का उपयोग करके वनाग्नि की निगरानी और पूर्वानुमान करना। डी, वैश्विक समुद्री स्तरों पर ग्रीन हाउस गैसों के प्रभाव का विश्लेषण करना। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी, पृथ्वी के ध्रुवों पर उष्मा उत्सर्जन का अध्ययन करना। अगला प्रश्न है, ओलिव रिडले कछुओं के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, ये कछुए मांसाहारी होते हैं और इनका नाम इनके जैतून के रंग के बाहरी आवरण से पड़ा है। दो, ये प्रशांत, अटलांटिक और हिंद महासागर के गर्म पानी में पाए जाते हैं। तीन, इन्हें आईयूसीएन रेड लिस्ट द्वारा संवेदनशील के रूप में मान्यता दी गई है। उपर्युक्त कथनों में से कितने सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, सभी तीन। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, कैबिनेट समितियों का गठन भारत सरकार व्यवसाय का आवंटन नियम 1961 के तहत किया जाता है। दो, संसदीय मामलों की कैबिनेट समिति को छोड़कर सभी कैबिनेट समितियों का नेतृत्व प्रधानमंत्री करते हैं। नीचे दिए गए कूट का उपयोग करके सही उत्तर चुनिए। ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक। बता दें कि आवास पर कैबिनेट समिति और संसदीय मामलों पर कैबिनेट समिति को छोड़कर सभी समितियों का नेतृत्व प्रधानमंत्री करते हैं, अतः कथन दो सही नहीं है।
अगला प्रश्न है, रुपे सेवाओं के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, रुपे कार्ड केवल सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों द्वारा जारी किए जाते हैं। दो, Bharat e commerce payment gateway RuPay card धारकों के लिए वर्तमान ई कॉमर्स अनुभव को बढ़ाने हेतु नई ई कॉमर्स प्रणाली है। तीन, National Payments Corporation of India यानी एनपीसीआई कंपनी अधिनियम 2013 के तहत एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है। उपर्युक्त कथनों में से कितने सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक। रुपे कार्ड सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों, निजी क्षेत्र के बैंकों, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों और सहकारी बैंकों द्वारा जारी किए जाते हैं, अतः कथन एक सही नहीं है। National Payments Corporation of India company अधिनियम 2013 की धारा 8 के तहत एक गैर लाभकारी कंपनी है, अतः कथन तीन सही नहीं है। अगला प्रश्न है, विरूपाक्ष मंदिर के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह हम्पी में स्थित एक वैष्णव मंदिर है। दो, इसे विजयनगर वास्तुकला शैली में बनाया गया था। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। विरूपाक्ष मंदिर मध्य कर्नाटक के हम्पी में स्थित है, जो सातवीं शताब्दी में निर्मित प्राचीन शिव मंदिर है, अतः कथन एक सही नहीं है। अगला प्रश्न है, हाल ही में भारतीय अमेरिकी खगोलशास्त्री डॉक्टर श्रीनिवास कुलकर्णी को 2024 के लिए खगोल विज्ञान में प्रतिष्ठित शॉ पुरस्कार से सम्मानित किया गया। उनके अनुसंधान का क्षेत्र इस पर केंद्रित है। ए एक्सोप्लैनेट की संरचना, बी पराबैंगनी विकिरण का अध्ययन, सी खगोलीय क्षणिकाओं की भौतिकी या डी धूमकेतुओं का निर्माण। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी खगोलीय क्षणिकाओं की भौतिकी। अगला प्रश्न है, जेनोसाइड कन्वेंशन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा अपनाई गई प्रथम मानवाधिकार संधि थी। दो, इस सम्मेलन के अनुसार नरसंहार एक अपराध है जो युद्ध के समय और शांति के समय दोनों में हो सकता है। तीन, भारत इस कन्वेंशन का हस्ताक्षर करता नहीं है। उपर्युक्त कथनों में से कितने सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। भारत जेनोसाइड कन्वेंशन का हस्ताक्षर करता है, अतः कथन तीन सही नहीं है। तो चलिए अंत में देखते हैं आज का अभ्यास प्रश्न को। भारत में लघु एवं सीमांत किसानों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, जिन किसानों के पास एक हेक्टेयर से कम कृषि भूमि होती है उन्हें लघु किसान कहा जाता है। दो, जिन किसानों के पास एक से दो हेक्टेयर के बीच भूमि होती है उन्हें सीमांत किसान कहा जाता है। तीन, वे किसान जिनके पास चार से दस हेक्टेयर के बीच कृषि भूमि होती है उन्हें मध्यम किसान कहा जाता है। उपर्युक्त कथनों में से कितने सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।
Dear viewers, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।